प्रिय व्यूअर्स, यह Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन UPSC और स्टेट पीसीएस से संबंधित पाँच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ दिए जाएँगे। हमें आशा है कि यह प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों को। निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए सही कथन का चयन करें। प्रवर्तन निदेशालय वित्त मंत्रालय के अंतर्गत वित्तीय जाँच एजेंसी है। केंद्रीय जाँच ब्यूरो कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय के अंतर्गत एक प्रमुख जाँच एजेंसी है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर क्या होगा सोचकर बताइए। ऑप्शन सी, भारत के राष्ट्रपति ने केंद्रीय जाँच ब्यूरो यानी कि सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय जाँच एजेंसियों के निदेशकों के कार्यकाल को पाँच वर्ष तक बढ़ाने के लिए दो अध्यादेश प्रख्यापित किए हैं। यह अध्यादेश केंद्रीय सतर्कता आयोग अध्यादेश 2021 तथा दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अध्यादेश 2021 है। विदित है कि वर्तमान में इन केंद्रीय एजेंसियों के प्रमुखों का कार्यकाल दो वर्ष है। अध्यादेशों के अनुसार अब शीर्ष एजेंसियों के प्रमुखों का अनिवार्य कार्यकाल पूरा होने के बाद इसे तीन वर्ष तक विस्तारित किया जा सकता है। निदेशक के कार्यकाल को एक बार में एक वर्ष तक ही बढ़ाया जा सकता है। ऐसा विस्तार प्रारंभिक नियुक्ति में उल्लिखित अवधि सहित कुल पाँच वर्ष की अवधि के लिए किया जाएगा। गौरतलब है कि ईडी निदेशक की नियुक्ति समीक्षा और गठित समितियों की मंजूरी के बाद की जाती है। इस समिति में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, राजस्व विभाग, कार्मिक विभाग तथा गृह मंत्रालय के सचिव शामिल होते हैं। वहीं सीबीआई निदेशक की नियुक्ति का निर्णय प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ही लिया जाता है। केंद्रीय जाँच ब्यूरो कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय के कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग के अंतर्गत केंद्र सरकार की प्रमुख जाँच एजेंसी है। इसकी स्थापना भ्रष्टाचार रोकथाम सुझाव के लिए गठित संथानम समिति की सिफारिश के आधार पर उन्नीस में गृह मंत्रालय द्वारा पारित एक प्रस्ताव के माध्यम से की गई थी। इसे दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 के प्रावधानों के तहत शक्तियाँ प्रदान की गई हैं। प्रवर्तन निदेशालय वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अंतर्गत वित्तीय जाँच एजेंसी है। इसका गठन 1 मई 1956 को विदेशी मुद्रा विनियमन अधिनियम उन्नीस के तहत किया गया था। पूर्व में इसे आर्थिक मामलों के विभाग के अंतर्गत प्रवर्तन इकाई के रूप में विनियमन नियंत्रण कानून के उल्लंघन से निपटने के लिए स्थापित किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम बदलकर प्रवर्तन निदेशालय कर दिया गया। यह अपनी शक्तियों का प्रयोग विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम उन्नीस तथा धनशोधन निवारण अधिनियम 2002 जैसी विधियों के माध्यम से ही करता है। और इसीलिए कथन एक और दो दोनों सही हैं, जबकि विकल्प सी इसका सही उत्तर होगा। दूसरे प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। कथन, जैव विविधता एक प्राकृतिक तंत्र प्रदान करता है। कारण, इससे फसलों में चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों का सामना करने के लिए विशेष लक्षणों का विकास होता है। उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन सही हैं? देखिए, ए और आर दोनों सही हैं, जबकि आर ए की सही व्याख्या करता है। ए तथा आर दोनों सही हैं, किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ए सही है किंतु आर सही नहीं है। ए गलत है किंतु आर सही है। सही उत्तर सोचिए क्या होगा? ऑप्शन ए। व्याख्या से समझ लीजिए क्या है। इस वर्ष प्रदान किए गए पद्म पुरस्कार के विजेताओं में महाराष्ट्र के अहमदानगर के अकोले तालुका की रहीबाई पोपरे भी शामिल है। इन्हें सीड मदर के नाम से भी जाना जाता है। उन्हें यह पुरस्कार ग्राम स्तर पर सैकड़ों भू प्रजातियों को बचाने में मदद करने में उनके योगदान के लिए प्रदान किया गया है। भू प्रजातियों से तात्पर्य सामान्य तौर पर उगाई जाने वाली फसलों के प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले प्रकारों से है। यह व्यावसायिक फसलों के विपरीत है, जिन्हें चयनात्मक प्रजनन या आनुवांशिक इंजीनियरिंग के माध्यम से वांछित विशेषता व्यक्त करने के लिए विकसित किया जाता है। निश्चित समयावधि में चयनात्मक प्रजनन उपायों ने वैज्ञानिकों को ऐसी किस्में विकसित करने की अनुमति दी है जिनमें अधिक उपज या अन्य वांछनीय लक्षण हैं। उदाहरण के लिए संकर चावल व गेहूं। वर्षों से किसान इन किस्मों को अपना रहे हैं। कई दशकों से चयन और उगाने की प्रक्रिया के माध्यम से फसल सुधार ने अधिकांश फसलों के आनुवंशिक आधार को संकुचित कर दिया है। यद्यपि जैव विविधता फसलों को चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों का सामना करने के लिए विशेष लक्षणों का विकास करने हेतु एक प्राकृतिक तंत्र प्रदान करती है। हालांकि फसल चयन में बड़े पैमाने पर मानवीय हस्तक्षेप के कारण अधिकांश व्यावसायिक फसलों की इस क्षमता का ह्रास हुआ है और इसीलिए विकल्प ए इसका सही उत्तर था। तीसरे प्रश्न को देखिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए सही कथन का चयन करें। नवीनतम शोध के अनुसार ग्लोबल वार्मिंग आर्डोविशियन सामूहिक विलोपन का प्रमुख कारण था। तीसरे सामूहिक विलोपन को ग्रेट डाइंग के रूप में भी जाना जाता है। वर्तमान में जलवायु परिवर्तन के कारण सातवां सामूहिक विलोपन हो रहा है। केवल एक और दो, केवल एक और तीन, केवल दो, एक, दो और तीन। सही उत्तर क्या होगा?
ऑप्शन सी। हाल ही में नेचर जियोसाइंस नामक अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका में प्रकाशित एक लेख में प्रथम सामूहिक विलोपन के लिए उत्तरदायी एक नए कारण को बताया गया है, जिसे लेट ऑर्डोविशियन मास एक्सटिंक्शन के रूप में भी जाना जाता है। इस लेख में बताया गया है कि ठंडी जलवायु ने संभवतः महासागर परिसंचरण पैटर्न को परिवर्तित कर दिया है, जिससे गहरे महासागरों में ऑक्सीजन युक्त जल के प्रवाह में व्यवधान उत्पन्न हुआ है, जो समुद्री जीवों के बड़े पैमाने पर विलुप्ति का कारण बना है। अभी तक सामूहिक विलोपन के लिए ग्लोबल वार्मिंग के कारण महासागरों में ऑक्सीजन की कमी को उत्तरदायी माना गया था, जिससे समुद्र में जीवों के रहने की क्षमता प्रभावित होती है, जो संभावित रूप से पूरे पारिस्थितिकी तंत्र को अस्थिर कर देता है। लेकिन वर्तमान में कंप्यूटर मॉडलिंग सिमुलेशन से किए गए शोधों के आधार पर यह बताया गया है कि ऑर्डोविशियन सामूहिक विलोपन के लिए जलवायु शीतलन संभावित रूप से उत्तरदायी है। सामूहिक विलुप्ति की घटनाएं निम्नलिखित हैं। पहला सामूहिक विलोपन लगभग 445 मिलियन वर्ष पूर्व ऑर्डोविशियन सामूहिक विलोपन ने सभी प्रजातियों में से लगभग पिचासी प्रतिशत को समाप्त कर दिया था। दूसरा सामूहिक विलोपन लगभग 375 मिलियन वर्ष पूर्व डोवेनियन सामूहिक विलोपन ने विश्व की लगभग 75 प्रतिशत प्रजातियों का अंत कर दिया था। तीसरा सामूहिक विलोपन लगभग 250 मिलियन वर्ष पूर्व घटित हुए पर्मियन सामूहिक विलोपन को ग्रेट डाइन के रूप में भी जाना जाता है, जो सभी प्रजातियों के पिचानवे प्रतिशत से अधिक विलुप्ति का कारण बना। चौथा सामूहिक विलोपन लगभग 200 मिलियन वर्ष पूर्व ट्राइसिक सामूहिक विलोपन ने कुछ डायनासोरों सहित पृथ्वी की लगभग 80 प्रतिशत प्रजातियों को नष्ट कर दिया है। पांचवा सामूहिक विलोपन लगभग छाछठ मिलियन वर्ष पूर्व क्रेटेशियस सामूहिक विलोपन को गैर एवियन डायनासोर के विलोपन के लिए भी जाना जाता है। छठा सामूहिक विलोपन क्या था? वर्तमान में मानव प्रेरित जलवायु परिवर्तन के कारण छठा सामूहिक विलोपन हो रहा है। इस प्रकार कथन एक और तीन गलत हैं, जबकि कथन दो सही है और विकल्प सी इसका क्या था? सही उत्तर था। चौथे प्रश्न की ओर जल्दी से बढ़ते हैं। दोहरा क्षुद्र ग्रह पुनर्निर्देशन परीक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए और बताइए कि कौन सा कथन सही नहीं है। यह नासा का पहला ग्रह रक्षा परीक्षण मिशन है। इसे कैलिफोर्निया के वैंडेनबर्ग स्पेस फोर्स बेस से प्रक्षेपित किया जाएगा। इस यान में हाइड्रोजन प्रणोदक का उपयोग किया गया है। यह यान एक उच्च रेजोल्यूशन इमेजर से युक्त है। यह प्राप्त छवियों को वास्तविक समय में पृथ्वी पर भेजने में सक्षम है। केवल एक, तीन और चार, केवल दो और चार, केवल एक और दो, उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन डी। नासा 24 नवंबर 2021 को अपना पहला ग्रह रक्षा परीक्षण मिशन लॉन्च करेगा। इसे दोहरा क्षुद्र ग्रह पुनर्निर्देशन परीक्षण नाम दिया गया है। इस मिशन का मुख्य उद्देश्य नई विकसित तकनीक का परीक्षण करना, जो एक अंतरिक्ष यान को किसी क्षुद्र ग्रह को ध्वस्त करने तथा उसकी कार्य प्रणाली में परिवर्तन करने की अनुमति प्रदान करेगा।
इस अंतरिक्ष यान को कैलिफ़ोर्निया के Vandenberg space force base से स्पेस एक्स फाल्कन 9 रॉकेट द्वारा प्रक्षेपित किया जाएगा। इस अंतरिक्ष यान का लक्ष्य एक स्मॉल मूनलेट है, जिसे डिमोरफोस नाम से भी जाना जाता है। इसमें दो सोलर एरे तथा यान के संचालन के लिए हाइड्रोजन प्रणोदक का उपयोग किया गया है। यह यान एक उच्च resolution imager, Didymos reconnaissance and asteroid camera for optical navigation से युक्त है। यह प्राप्त छवियों को वास्तविक समय से पृथ्वी पर भेजेगा। इस प्रकार उपरोक्त सभी कथन ठीक थे, इसीलिए विकल्प डी इसका सही उत्तर होगा। अंतिम प्रश्न को देखिए। ग्रेडेड रेस्पॉन्स एक्शन प्लान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए और बताइए कि कौन सा कथन सही है। इसे प्रदूषित नदियों को स्वच्छ बनाने के उद्देश्य से शुरू किया गया है तथा इसे केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा अधिसूचित किया गया है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर का चयन करें। ऑप्शन बी, हाल ही में दिल्ली का वायु गुणवत्ता सूचकांक सबसे खराब स्तर पर पहुँच गया था। इस स्थिति से निपटने के लिए ग्रेडेड रेस्पॉन्स एक्शन प्लान के तहत कुछ आपातकालीन कदम उठाए गए हैं। यह वायु प्रदूषण की स्थिति से निपटने के लिए आपातकालीन उपायों का समुच्चय है। इन्हें केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा वर्ष 2017 में अधिसूचित किया गया था। इसके तहत निर्माण गतिविधियों पर रोक लगाना, ऑड इवन प्रारूप में वाहन संचालन की अनुमति जैसे कदम उठाए जाते हैं। हाल ही में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के अंतर्गत एक उप समिति गठित की गई थी। इससे ग्रैप उपायों के मद्देनजर वाहनों के उपयोग में 30% तक की कमी लाने की सुझाव दिया गया है। इसीलिए कथन एक गलत है, जबकि कथन दो सही था और विकल्प बी इसका सही उत्तर था।